नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आज हम लेखाशास्त्र कक्षा ग्यारहवीं का अध्याय दो प्रारंभ करेंगे, लेखांकन के सैद्धांतिक आधार। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि किसी भी विषय को पढ़ने के लिए कुछ सिद्धांतों की आवश्यकता पड़ती है। जिस तरह विज्ञान में बहुत सारे सिद्धांतों को ध्यान में रखते हुए पढ़ाई की जाती है, ठीक उसी तरह लेखाशास्त्र में भी बहुत सारे सिद्धांतों को ध्यान में रखते हुए पढ़ाई की जाएगी। सामान्यतः लेखांकन सिद्धांतों का विकास एक लंबी अवधि में पूर्व अनुभव, प्रयोगों अथवा परंपराओं, व्यक्तियों एवं पेशेवर नेताओं के विवरण एवं सरकारी एजेंसियों द्वारा नियम के आधार पर हुआ है तथा यह अधिकांश पेशेवर लेखकों द्वारा सामान्य रूप से स्वीकृत है। कक्षा ग्यारहवीं में हमने इसी तरीके के कुछ सिद्धांत और संकल्पनाएँ पढ़नी है, जिसमें पहली संकल्पना है व्यवसायिक इकाई संकल्पना। इस संकल्पना के अनुसार व्यवसाय का अपने स्वामी से बिल्कुल अलग एक स्वतंत्र अस्तित्व है, अर्थात लेखांकन के उद्देश्य से व्यवसाय व उसके स्वामी दो अलग-अलग अस्तित्व वाली इकाइयां मानी जाती हैं। इसी दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए जब कोई व्यक्ति व्यवसाय में पूंजी लगाता है, अभिलेखों में व्यापार के स्वामी की पूंजी को देनदारी के रूप में दिखाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि स्वामी एक इकाई है और व्यवसाय दूसरी इकाई है। परंतु ध्यान रहे, व्यवसाय में लेखांकन अभिलेख व्यापार के दृष्टिकोण से करे जाते हैं। ध्यान रहे, व्यवसाय में लेखांकन व्यापार के दृष्टिकोण से करे जाते हैं, ना के स्वामी के दृष्टिकोण से। अब दूसरी संकल्पना का नाम है मुद्रा मापन संकल्पना। मुद्रा मापन की संकल्पना यह उल्लेख करती है कि किसी संगठन में केवल उन्हीं घटनाओं का अभिलेखन पुस्तकों में किया जाएगा जिनको मुद्रा में नापा जा सकता है। वह सभी लेन देन या घटनाएँ जिनको मुद्रा के रूप में प्रदर्शित नहीं किया जा सकता, जैसे प्रबंधक की नियुक्ति, संसाधनों की योग्यता इत्यादि, इनको लेखांकन अभिलेखों में स्थान प्राप्त नहीं कराया जाता, क्योंकि इनको मुद्रा में बांटना शायद असंभव है।
एक फैक्ट्री 50 लाख की है, यह मुद्रा में नापा जा सकता है, परंतु वह फैक्ट्री कितनी अच्छी जगह पर स्थित है यह मुद्रा में नहीं नापा जा सकता। अब हम अपनी अगली संकल्पना पे चलते हैं, जिसका नाम है सतत व्यापार संकल्पना। इस संकल्पना के अनुसार ऐसा माना जाता है कि व्यवसाय लंबे समय तक चलेगा और यह भी कहा जा सकता है कि वह निकटतम भविष्य में बंद नहीं होगा। यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण अवधारणा है, क्योंकि हमने पहले भी पढ़ा है कि परिसंपत्तियों को दो तरीके से विभाजित किया जा सकता है, चालू या गैर चालू। गैर चालू संपत्तियाँ एक साल से ज्यादा समय के लिए व्यवसाय में रहती हैं और चालू संपत्तियाँ एक साल से पहले पहले रोकड़ अथवा कैश में बदल ली जाती हैं। फर्ज कीजिए यदि कोई व्यवसाय इस संकल्पना के साथ चलता है कि वह निकटतम भविष्य में बंद हो जाएगा, तो शायद सभी परिसंपत्तियाँ चालू संपत्तियाँ ही बनकर रह जाएँगी। अब हम अपनी अगली संकल्पना पे चलते हैं, जिसका नाम है लेखांकन अवधि संकल्पना। लेखांकन अवधि से तात्पर्य समय के उस विस्तार से है जिसके अंत में वित्तीय विवरण बनता है। इन विवरणों द्वारा ही वास्तव में यह पता चलता है कि व्यवसाय में लाभ अर्जित हुआ है या हानि हुई है, व्यवसाय की संपत्तियाँ कितनी हैं, कर्जे कितने हैं। इस प्रकार की सूचना विभिन्न उपयोगकर्ताओं को विभिन्न उद्देश्यों के लिए नियमित समय और अंतराल पर उपलब्ध होती रहनी चाहिए, क्योंकि वह भी फर्म अपने वित्त संबंधित परिणामों को जानने के लिए लंबे समय तक इंतजार नहीं कर सकती। इसका कारण यह है कि इसी सूचना के आधार पर अलग-अलग समय अंतराल पर विभिन्न निर्णय लेने होते हैं। यदि हमने किसी बराबर समय अंतराल पर अपने लाभ या हानि के बारे में पता नहीं लगाया तो हो सकता है कि एक बहुत लंबे समय के बाद यह पता लगे कि व्यवसाय आज बंद होने वाला है, क्योंकि हमने लाभ या हानि की गणना नहीं करी। इसलिए यह जरूरी है कि एक निश्चित अंतराल के बाद सभी खातों को बंद किया जाए और यह पता लगाया जाए कि व्यवसाय में हानि हुई है या लाभ। अब अगली संकल्पना पे चलते हैं, जिसका नाम है लागत संकल्पना। लागत संकल्पना की मुख्य आवश्यकता है कि सभी परिसंपत्तियों को पुस्तक में उनके क्रय मूल्य अर्थात जिस मूल्य पर उनको खरीदा गया था उस पर ही लिखित किया जाए। सभी परिसंपत्तियों को उसी मूल्य पर लिखा जाए जिन पर उनको खरीदा गया था। उदाहरण के रूप में अगर आपने कोई जमीन आज से 10 साल पहले 10 लाख रुपए में खरीदी है आपको आज भी वह जमीन अपनी पुस्तकों में 10 लाख रुपए की ही दिखानी है, भले ही उस जमीन की बाजार में कीमत आज 5 करोड़ हो या 50 करोड़ हो। विद्यार्थियों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जमीन की कीमत 5 करोड़ या 50 करोड़ बाजार में है, वह अभी व्यापार के स्वामी को मिली नहीं है। इसलिए लागत संकल्पना के तहत वह जमीन 10 लाख या जितने में वह खरीदी गई थी उतने में ही दिखाई जाएगी। अब अगली संकल्पना पे चलते हैं, जिसका नाम है द्विपक्षीय संकल्पना। द्विपक्षीय पक्ष लेखांकन का मूलभूत आधारभूत सिद्धांत है। यह संकल्पना व्यवसाय के लेन देन के अभिलेखन करने का आधार प्रदान करता है। इस संकल्पना के अनुसार व्यवसाय के प्रत्येक लेन देन का प्रभाव किन्हीं दो स्थानों पर पड़ता है। किसी भी लेन देन का लेखन दो बार किया जाएगा। उदाहरण के रूप में अगर राम से आपने पैसा लिया है तो एक खाता राम है जो लेखांकन में लिखा जाएगा और दूसरा खाता है रोकड़ मतलब कैश। हर लेन देन को दो बार लेखांकन में अर्जित किया जाएगा। इस संकल्पना को लेखांकन के आधारभूत समीकरण के रूप में प्रदर्शित किया जा सकता है। परिसंपत्तियां बराबर देनदारियां जमा पूंजी। अब अगली संकल्पना पे चलते हैं, जिसका नाम है आगम मान्यता संकल्पना। इस संकल्पना के अनुसार किसी भी आगम को पुस्तकों में तब तक लिखित नहीं करना चाहिए जब तक वह वास्तविक रूप से प्राप्त ना हो जाए। आगम के उदाहरण हैं जैसे ब्याज, रॉयल्टी, लाभांश। आगम को माना तभी जाएगा जब उसकी प्राप्ति पर व्यवसाय का अधिकार हो जाता है, अर्थात जब वस्तुओं का विक्रय यानी सेल हो गई है या सेवाएं बिक गई हैं। इसलिए उधार विक्रय को आगम विक्रय की तिथि से मान लिया जाता है, ना कि उस तिथि से जब खरीदार ने रोकड़ अर्थात कैश का भुगतान किया। उदाहरण के रूप में यदि मार्च 2020 का किराया अप्रैल 2020 में प्राप्त किया जाता है या दिया जाता है, किराया मार्च 2020 का ही माना जाएगा। अब अगली संकल्पना पे चलते हैं, जिसका नाम है आगम व्यय मिलान संकल्पना। किसी भी व्यवसाय में दिए गए एक अंतराल के लाभ या हानि के बारे में पता लगाने के लिए हमें उस अंतराल के सभी खर्चों को आमदनी में से घटाना होता है। साल के अंत में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाया जाता है और इन सभी खर्चों और आमदनी को उसमें दर्शाया जाता है। जैसे कि पहले ही जोर दिया जा चुका है कि आमदनी अर्थात आगम को अर्जित तभी किया जाता है जब विक्रय हो जाता है या सेवा प्रदान कर दी जाती है। इसी तरह खर्च को भी तभी माना जाता है जब उसका किसी संपत्ति या आगम का आयोजन हो गया हो, ना कि उस पर सिर्फ रोकड़ अर्थात कैश का भुगतान हो गया हो। अगर हम कम शब्दों में बात करें तो निष्कर्ष यह निकलता है कि आमदनी में से उसी अंतराल के खर्चों को घटाया जाए जिस अंतराल की वह आमदनी है। उदाहरण के रूप में 2018 की आमदनी में से 2018 वर्ष के ही खर्चे घटाए जाएंगे। आइए चलते हैं अगली संकल्पना पे, जिसका नाम है पूर्ण प्रस्तुतिकरण संकल्पना। वित्तीय विवरण द्वारा उपलब्ध कराई गई सूचना का प्रयोग विभिन्न प्रयोगकर्ता जैसे निवेशक, बैंक, ऋणदाताओं के रूप में माल की पूर्ति करने वाले विभिन्न प्रकार के देनदार या माल खरीदने वाले लेनदार पूर्णतः हमारे लेखांकनों पर निर्भर होते हैं, क्योंकि हमारे लेखांकनों का प्रस्तुतिकरण उनके निर्णय पर सीधा प्रभाव डालते हैं। इसलिए यह बहुत आवश्यक हो जाता है कि विभिन्न आर्थिक निर्णयों में सहायक की भूमिका निभाने वाले यह विवरण सही हों, पर्याप्त हों और पूर्ण सूचनाओं को प्रस्तुत करें। इस संकल्पना के अनुसार व्यवसाय के सभी वित्तीय प्रदर्शन हमारे लेखांकन में प्रस्तुत होने चाहिए, जैसे कि profit and loss account, balance sheet इत्यादि सभी सूचनाओं के सारपूर्ण प्रस्तुतिकरण को सुनिश्चित करने के लिए बनाए जाते हैं। चलिए अगली संकल्पना पे चलते हैं, जिसका नाम है समनुरूपता। इस संकल्पना का कहना यह है कि किसी भी व्यवसाय द्वारा वित्तीय विवरण में जो भी सूचनाएं दी जाती हैं वह तभी उपयोगी होगी जब उनका तुलनात्मक अध्ययन संभव हो, अर्थात एक वर्ष के विवरणों को दूसरे वर्ष के विवरणों से तुलना की जा सके, जो सिर्फ और सिर्फ तभी संभव है जब लंबे समय तक एक फर्म अपने खातों के लेखांकन में प्रयोग में लाई जाने वाली नीतियों व अभ्यासों में एक लंबे समय तक समानता अपनाए रखें। इस संकल्पना को अच्छे से समझने के लिए मान लीजिए एक निवेशक किसी व्यवसाय के वर्तमान वर्ष के वित्तीय प्रदर्शन की तुलना पिछले वर्ष के प्रदर्शन से करना चाहता है। इसलिए वर्तमान वर्ष के शुद्ध लाभ की तुलना पिछले वर्ष के लाभ से होनी चाहिए। लेकिन यदि पिछले वर्ष में मूल्य ह्रास, जिसको हम डेप्रिसिएशन भी कहते हैं, को निर्धारित करने के लिए जो विधि लगाई गई थी इस वर्ष में अलग है, तो शायद निवेशकर्ता के निर्णय में परिवर्तन आ सकता है। यह स्थिति तब भी उत्पन्न हो सकती है यदि दोनों वर्षों में स्टॉक के मूल्यांकन के लिए अलग-अलग विधियों का प्रयोग किया गया होगा। ऐसा नहीं है कि समान रूपता की संकल्पना लेखांकन नीतियों में परिवर्तन वर्जित करती है, लेकिन यह आवश्यक है कि इनमें किसी भी परिवर्तन की संपूर्ण सूचना विवरणों में उपलब्ध हो। अगली संकल्पना है रूढ़िवादिता की संकल्पना। यह संकल्पना बहुत ही सावधानी से लेखांकन को बनाने की नीति पर आधारित है तथा लेन देन को पुस्तकों में लिखते समय सावधानी व विवेक के प्रयोग को दर्शाती है। इसके अनुसार किसी भी व्यापार की आय का अनुमान लगाते हुए ऐसी सावधानी बरतनी चाहिए कि व्यापार के लाभ अनावश्यक रूप से बढ़े हुए ना दिखाई दें, क्योंकि यदि लाभ अनावश्यक कारणों से बढ़े हुए दिखाई दिए तो वह लाभ लाभांश की तरह बांटना पड़ सकता है, जो व्यापार की पूंजी में कमी ला सकता है। वहीं दूसरी तरफ सभी हानियां जिसकी दूरस्थ संभावना हो, अर्थात अगर कोई हानि है जिसके होने की आशा भविष्य में है, उन हानियों को लेखा पुस्तकों में पर्याप्त प्रावधान दिया जाना चाहिए। मान लीजिए अंतिम स्टॉक का मूल्यांकन करते समय अगर यह पाया जाता है कि उसका बाजार मूल्य उसके वास्तविक मूल्य से कम है, तो उस स्टॉक को बाजार मूल्य या कम मूल्य पर ही लेखांकन में लिखा जाएगा। चलिए अगली संकल्पना पे चलते हैं, जिसका नाम है सारता की संकल्पना। इस संकल्पना के अनुसार लेखांकन करते समय केवल उन्हीं महत्वपूर्ण तथ्यों पर ही ध्यान देना चाहिए जिन तथ्यों का प्रस्तुतिकरण आय को निर्धारित करने में महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभाता है, उनके लेखांकन में प्रयासों को व्यर्थ नहीं करना चाहिए। अब प्रश्न यह उठता है कि किन तथ्यों को महत्वपूर्ण माना जाए और किन तथ्यों को महत्वपूर्ण नहीं माना जाए। यह इस बात पर निर्भर करेगा कि तथ्य की प्रकृति क्या है, उससे जुड़ी हुई धनराशि कितनी है। यदि कोई तथ्य ऐसा है जिसकी सूचना से किसी उपयोगकर्ता के निर्णय पर प्रभाव पड़ता है, वह तथ्य लेखांकन में शामिल किया जाएगा। आखिरी संकल्पना जो कक्षा ग्यारहवीं में सिखाई जाएगी वह है वस्तुनिष्ठता।
इस संकल्पना के अनुसार लेखांकन को लेखाकार व अन्य प्रभावशाली व्यक्तियों के पूर्वाग्रहों से मुक्त होना चाहिए। यह तभी संभव है यदि प्रत्येक लेन देन को सहायक दस्तावेज यानी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के साथ ही स्थापित किया जाए। उदाहरण के रूप में किसी मशीन की खरीद पर भुगतान के समय प्राप्त नगद रसीद उस मशीन की लागत का दस्तावेजी साक्ष्य बनकर लेन देन का आधार प्रदान करती है। चलिए विद्यार्थियों, अब सीखते हैं लेखांकन प्रणाली। लेखांकन की प्रणालियों को सामान्यतः दो भागों में विभाजित किया गया है, द्विअंकन प्रणाली, एक अंकन प्रणाली। जैसे कि हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं, आमतौर पर लेखांकन को द्विअंकन प्रणाली के द्वारा ही बनाया जाता है। इसके अनुसार प्रत्येक लेन देन के व्यवसाय पर दो प्रकार के प्रभाव पड़ते हैं। जिस तरह गणित में एलएचएस और आरएचएस होते हैं, ठीक उसी तरह लेखांकन में हमने डेबिट और क्रेडिट का नाम दिया है। प्रत्येक लेन देन का लेखा इस सिद्धांत पर निर्धारित होता है कि हर एक सौदे का नाम पक्ष मतलब डेबिट और उसके सदा अनुरूप जमा पक्ष मतलब क्रेडिट की ओर अभिलिखित किया जाए। इसलिए यदि खाते के नाम पक्ष में एंट्री हुई है तो किसी खाते के जमा पक्ष में भी अवश्य ही एंट्री हुई होगी। आइए दूसरी प्रणाली के बारे में जानते हैं, जिसका नाम है एकल अंकन प्रणाली। इस प्रणाली के अंतर्गत सभी खातों को बनाने की बजाय केवल व्यक्तिगत खाते व रोकड़ बही को ही बनाया जाता है। वास्तविक रूप में लेखांकन की इस प्रणाली को अभिलेखन की समरूपता का अभाव होने के कारण प्रणाली ही कहना गलत है, क्योंकि इसमें कुछ लेन देनों का केवल एक ही पक्ष लिखा जाता है। कुछ छोटे व्यापारी इस प्रणाली को अपनाते हैं, जिनका क्रय विक्रय आमतौर पर केवल कैश में होता है। अब हम पढ़ेंगे लेखांकन के आधार। लेखांकन के मुख्यतः दो आधार हो सकते हैं, नगद आधार और उपार्जन आधार। नगद आधार पर लेखांकन करते समय पुस्तकों में कैश के लेन देन की ही एंट्री की जाती है। पैसा प्राप्त हो जाने पर या पैसा चले जाने पर ही इनको लेखांकन में शामिल किया जाता है। यह प्रणाली आसान होने के बावजूद भी अधिकतर संगठनों के लिए उचित नहीं है, क्योंकि लाभ की गणना करने के लिए यह सिर्फ कैश के लेन देन का ही लेखांकन कर रही है। लेखांकन यदि उपार्जन आधार पर किया जाए तो लेन देन के समय ही यह मान्यता दे दी जाती है कि उनके वास्तविक प्राप्ति या भुगतान का समय क्या है।
नगद प्राप्ति करना, नगद प्राप्ति के अधिकार और नगद भुगतान व नगद भुगतान की अनिवार्यता के बीच अंतर किया जाता है। इसलिए इस प्रणाली के अनुसार लेन देन के मौद्रिक प्रभाव का लेखा खातों में उपार्जन के समय के अनुसार किया जाता है। यह हर व्यवसाय के लाभ की गणना का अधिक श्रेष्ठ आधार है। अब हम पढ़ेंगे लेखांकन मानक। लेखांकन मानक ICAI, जो हमारे देश के लेखांकन की पेशेवर संस्था है, द्वारा जारी किए गए विवरण हैं। लेखांकन मानक लिखित प्रलेख हैं जो वित्तीय विवरण में लेखांकन लेन देन की पहचान, मापन, प्रस्तुतिकरण तथा प्रकृतिकरण के नियमों को बताता है, क्योंकि वित्तीय विवरण की तुलनीयता बहुत जरूरी है। इसलिए एक देश को चाहिए कि वह सभी किसी समान नीति का पालन करते हुए लेखांकन करें। इसलिए ICAI ने ऐसे कुछ लेखांकन मानक दिए हैं जिनको अधिकतर सभी संगठन मानते हैं। इन मानकों की कुछ आवश्यकताएं हैं, जैसे विभिन्न उपयोगकर्ताओं को सूचना विस्तारित करना। हमारी लेखांकन सूचनाएं विभिन्न उपयोगकर्ताओं की जरूरतों को तभी पूरा कर सकेगी जब उन सभी में एक रूपता हो। इसलिए ऐसे मानकों का होना बहुत जरूरी है। अगर लेखांकन मानकों की उपस्थिति हो तो वित्तीय विवरणों की अंतर कंपनी तथा अंतर कंपनी तुलनात्मकता में सहायता भी मिलेगी। परंतु इन मानकों की कुछ सीमाएं भी हैं, जैसे इन मानकों का बड़ा ही दृढ़ता से पालन किया जाता है, जिनके कारण इनको लागू करने में लोचशीलता नहीं आ पाती और वर्तमान कानून की सीमा के भीतर ही मानकों का निर्माण आवश्यक है, इसलिए यह कानून को प्रत्यादेश नहीं दे सकते। यह सभी लेखांकन मानक एकल स्वामित्व इकाई, साझेदारी फर्म, समितियां, ट्रस्ट, हिंदू अविभाजित परिवार, व्यक्तियों का संघ, सहकारी समितियां और कंपनियां, इन सभी पर लागू किए जाते हैं। अब हमारा अगला कदम है IFRS को समझना। वैश्वीकरण, उदारीकरण एवं निजीकरण की मदद से अर्थव्यवस्था को अच्छी गति प्रदान हुई, जिसके कारण व्यापार देश विदेशों तक फैला। एक देश का व्यापारी दूसरे देश के व्यापारी से क्रय विक्रय कर सकता है। अब दो देश आपस में एक दूसरे से व्यापार करते हैं तो यह जरूरी हो जाता है कि उन दोनों के लेखांकन में समानता हो।
इसलिए इस वैश्वीकरण के दौर में हमारे लेखांकन प्रक्रिया में आईएफआरएस की एक खास आवश्यकता है। वित्तीय विवरणों के आधार पर महत्वपूर्ण आर्थिक निर्णय लिए जाते हैं। हेरफेर से बचने के लिए ऐसे तरीकों की आवश्यकता है जिससे ऐसे हेरफेर की पहचान आसानी से की जा सके, वह वित्तीय विवरणों में सूचना को कैसे प्रस्तुत किया जाना है जाना जा सके। विश्व के दो देश जब आपस में व्यापार करते हैं तो उनकी लेखांकन की तुलना का आधार हमें आईएफआरएस देता है और साथ ही साथ में वैश्विक निवेश को सुगम बनाता है। अब इस अध्याय का आखिरी चरण है वस्तु एवं सेवा कर, जिसको हम आमतौर पे जीएसटी कहते हैं। हमारे देश की सरकार ने एक देश एक कर के मूल मंत्र का अनुसरण करते हुए 1 जुलाई 2017 को जीएसटी को लागू किया ताकि निर्माताओं, उत्पादकों, निवेशकों और उपभोक्ताओं के हितों के लिए माल, वस्तुओं और सेवाओं का सुगम प्रचालन हो सके। जीएसटी के लागू होने से केंद्र एवं राज्य द्वारा पारित बहु अप्रत्यक्ष कर निरस्त कर दिए गए, जिसके परिणाम स्वरूप संपूर्ण देश एक संयुक्त बाजार में परिवर्तित हो गया है। जीएसटी के तीन प्रमुख तत्व हैं सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी। सीजीएसटी से आशय केंद्रीय वस्तु एवं सेवा कर से है। इसमें आई आमदनी केंद्रीय सरकार के लिए है। इसी प्रकार समस्त राज्य युक्त कर जैसे कि वैट, प्रवेश कर आदि सब एसजीएसटी के अंतर्गत आते हैं। जीएसटी के लागू होने से सेवा कर, उत्पाद कर, केंद्रीय बिक्री कर, सीमा शुल्क व प्रवेश कर, चुंगी, विलासिता कर, इन सभी को हटा दिया गया है। आईजीएसटी से आशय संयुक्त वस्तु एवं सेवा कर से है। आईजीएसटी के अंतर्गत संग्रहित राजस्व केंद्रीय और राज्य सरकार के मध्य पूर्व निर्धारित दर पर विभाजित किया जाता है। और इस तरह हमारा अध्याय दो यहाँ संपन्न होता है। धन्यवाद।